हेलो फ्रेंड्स, ये आज जो है हम ये वाला चोटी वाला केबल बनाएँगे, है ना। ये उल्टी चोटी की तरह दिख रहा है। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। ये पैटर्न जो है आपको छह फंदों का है और ये चार सिलाई में पूरा हो जाता है। फिर उसके बाद हम रिपीट करते हैं। तो ये इसमें जैसे है, ये तो छह फंदों का पैटर्न, उसके आसपास हम उल्टे फंदे लेते हैं कि ये आपको साफ-साफ आपको अच्छे से दिख सके। तो इसमें आप एक, इसके आसपास आप एक फंदे उल्टे ले सकते हैं या दो फंदे। तो मैंने क्या किया, तो मैं आपको इसमें दो तरह का चोटी बनाना सिखाऊँगी। ये उल्टी चोटी है और एक सीधी चोटी, दोनों मैं बताऊँगी। और दोनों छः छः फंदे का पैटर्न है और दोनों के बीच में मैंने दो दो फंदे का उल्टा लिया है कि आपको अच्छे से वो नज़र आ सके। तो इसके लिए मैंने आपको 18 फंदे आपको कास्ट ऑन कर लिया और दो सिलाई सीधी उल्टी बुन ली है। तो 18 फंदे में मेरे मैंने क्या किया कि छः छः फंदे का आपको इसमें दो चोटी बनाऊँगी, एक उल्टी और एक सीधी, और उसके बीच में भी दो फंदे उल्टे हैं और दोनों तरफ दो दो फंदे उल्टे लिए हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए हम रो वन या पहली पंक्ति बनना बुनना शुरू करते हैं। तो पहले जो किनारे वाले दो फंदे हैं उन दोनों को हम उल्टा बिनेंगे और फिर हम ऊन आगे लेंगे। अब ये जो छह फंदे हैं इस पे हमको वो चोटी वाली पैटर्न डालनी है। तो पहले क्या करना कि हमें ये जो चार जो फंदे हैं शुरू के, उसमें हमको लेफ्ट ट्विस्ट केबल बनाना है, यानी कि आपको दो फंदे को इधर आपका इधर जो दो फंदे उसको लेफ्ट ट्विस्ट करना है इस दो फंदे से, और फिर सबको ये है आपको सबको सीधा बुन लेना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये चारों को फंदों को गिराएँगे और ये पीछे वाला फंदा जो इस पे चढ़ाएँगे और ये वाला फंदा हम इस पे चढ़ा लेंगे। हाँ, और फिर इसको हम फिर वापस इस पे डाल देंगे। तो हमारा एक ये आपका लेफ्ट ट्विस्ट हो गया, मतलब ये लेफ्ट की तरफ दो फंदे जा रहे हैं। अब इन चारों को हम सीधा बीन लेंगे।
और फिर हम दो सीधा बीन लेंगे। तो ये हमारा जो है उल्टी चोटी का पैटर्न शुरू हो गया, है ना। ये पहला रो बन गया। फिर हम ऊन आगे किए और आपको दो बीच दो उल्टा बीनेंगे, फिर ऊन आगे लेंगे। अब ये जो छह फंदे यहाँ पे आ रहे हैं, इसमें हमें सीधे, सीधी चोटी का बनाना है। सीधी चोटी बनाने के लिए क्या करना है कि पहले हमें ये चार में, ये चार जो स्टिच है इसमें जो बाद वाला स्टिच है उसको राइट में ट्विस्ट करना है, है ना। तो इधर आपको इसे उतारना है, फिर ये दोनों को इधर चढ़ाएंगे और ये दोनों को इसमें ऊपर चढ़ा लेंगे। फिर अब हम चारों को सीधा बीन लेंगे। तो ये देखिए हमारा ये आपको राइट ट्विस्ट जा रहा है, है ना। राइट में ट्विस्ट हो गया दो स्टिच, और फिर दो सीधा बीन लेंगे और फिर किनारे वाले दो आखिर वाले फंदे दोनों को उल्टा बीन लेंगे। और दूसरा जो रो रहेगा या और फिर जितना भी इवन वाले उल्टे साइड वाले रो रहेंगे तो वो जैसा जो है सीधा सीधा उल्टा उल्टा, मतलब कि आपको दो सीधा फिर छह उल्टा फिर दो सीधा फिर छह उल्टा फिर दो सीधा, इस तरह बिनना है। मैं तो इस तरह हम बीन के फिर दिखाते हैं। अब हम ये तीसरा रो शुरू करते हैं। तीसरा रो में पहले जो किनारे वाले दो फंदे हैं उसको बिन लिया, फिर हम ऊन आगे ले गए। अब ये जो है आपके पैटर्न वाले छह फंदे आ गए। तो इसमें पहले हमें दो सीधा बिन लेना है, दो सीधा बिन लेना है। उसके बाद जो बाकी चार फंदे हैं उसको आपको राइट ट्विस्ट केवल बनाना है, यानी दो फंदे को जो है ये बाद वाले इसको हमको राइट ट्विस्ट करना है, है ना। तो इसमें हम चारों फंदे गिराएंगे, फिर पीछे वाले फंदे इस पे चढ़ाएं और ये वाले फंदे इसको इस पे वापस चढ़ा चढ़ा लेंगे और फिर ये चारों को हम सीधा बिन लेंगे। तो इसमें जो हमारा इधर राइट की तरफ ट्विस्ट हो रहा है ये वाला, तो इस तरह हमारा ये उल्टी चोटी वाला एक रिपीट आपको हो गया, है ना। और उसके फिर हम उल्टा बीनेंगे, फिर ऊन आगे ले गए। अब यह हमारा पैटर्न वाला छः छः फंदे आ गए। इसमें पहले हमें दो सीधा बिन लेना है। दो सीधा बिन के फिर हमें ये जो चार फंदे हैं इसको हमको लेफ़्ट में ट्विस्ट करना है। चार दोनों फंदों को उतार लिए और उसके बाद इधर वाला फंदे इस पे चढ़ाए और ये वाले फंदे हम इधर ले गए। यानी इसको हमें इस तरफ़ लेफ़्ट की तरफ़ ट्विस्ट करना है। और फिर चारों को हमको सीधा बिन लेना और फिर किनारे वाले दो फंदे ये उल्टा बन, बिन गए। तो ये हमारा जो है एक एक रिपीट पैटर्न का कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम इसको उल्टे की तरफ़ जो है वो जो उल्टा उल्टा और सीधा सीधा बिनेंगे और उसके बाद हम यही सब जो है आपका एक से चार जो सिलाई है वो रिपीट होता जाएगा। तो चार रो बिनने के बाद ये इस तरह का दिखता है है ना, और पीछे से इस तरह का। अब इसके बाद ये जो है एक से चार रो तक जो है वो रिपीट होता जाएगा। हम एक दो और रो बिन के आपको दिखाते हैं। दो बार आ, मैंने इसमें पैटर्न मतलब रिपीट बिन लिया है। तो देखिए ये इस तरह का दिख रहा है। ये जो मैंने इसमें बनाया है उल्टी चोटी, ये इस तरह का है और ये सीधी चोटी में इस तरह का पैटर्न आ रहा है। तो दोनों का मैंने ग्राफ भी दे दिया शुरू में और बताना भी बना दिया। तो आप किसी तरह को का भी इसमें अपने स्वेटर में डाल सकते हैं। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग और प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें और लाइक शेयर भी करें।